हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में अपन कक्षा टेंथ आज साइंस का जो पेपर आया है तो दोस्तों उसके पेपर सॉल्यूशन के बारे में डिस्कस करेंगे कि सभी क्वेश्चन के राइट आंसर क्या होने वाले हैं। तो दोस्तों अगर आपने आज पेपर दिया है तो आप पेपर उठा लीजिए और कॉपी और पेन उठा लीजिए, उसमें राइट आंसर क्या है और आपके राइट आंसर हो रहा है या नहीं हो रहा है तो आप नंबर जोड़ते जाइए, इससे आपको पता चलेगा कि आपके कितने मार्क्स आने वाले हैं। तो वीडियो के लास्ट तक जरूर बने रहिए और हमारे चैनल पर नए हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली जो भी वीडियो है उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। दोस्तों यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि फर्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है। तो फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, मानव हृदय एक तंत्र का भाग है जो संबंधित है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा परिसंचरण तंत्र। ठीक है दोस्तों, इसके बाद अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन दे रखा है, कौन से यंत्र द्वारा रक्त दाब मापा जाता है? तो किस यंत्र द्वारा रक्त दाब मापा जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा स्फाइगनोमैनोमीटर। इसको रक्तचाप मापी भी कहते हैं। तो दोस्तों ये दो क्वेश्चन के राइट आंसर बता दिए हैं। ऐसे ही थर्ड क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले जो भी वीडियो है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वह आप तक पहुंच जाए। दोस्तों यहाँ पर थर्ड क्वेश्चन की बात करते हैं तो आउट ग्रंथि को थायरोक्सिन हार्मोन बनाने के लिए आवश्यक है। तो क्या आवश्यक है, इनमें से आपको राइट आंसर बताना है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आयोडीन इसका राइट आंसर हो जाएगा। आउट ग्रंथि को जो थायरोक्सिन हार्मोन बनाने के लिए आयोडीन की आवश्यकता होती है। ठीक है दोस्तों, क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर हो जाएगा आयोडीन। ठीक है, इसके बाद अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन दे रखा है, सभी अनैच्छिक क्रियाएं, सभी कौन सी अनैच्छिक क्रियाओं का नियंत्रण मस्तिष्क का कौन सा भाग करता है? तो दोस्तों देखिए, सभी जो अनैच्छिक क्रियाएं होती है उसका जो नियंत्रण होता है मस्तिष्क के अग्रभाग और वो वाले भाग दो भाग करते हैं, लेकिन इसमें जो मेन राइट आंसर इसका जो होने वाला है वो हो जाएगा मेडुला, इसका राइट आंसर हो जाएगा। सभी अनैच्छिक क्रियाओं का जो नियंत्रण करता है वो मेडुला करता है, तो राइट आंसर ए ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, इसका राइट आंसर। इसके बाद अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पर कौन से पदार्थ में क्रिस्टलन जल उपस्थित नहीं है? तो दोस्तों यहाँ पर ये कंफ्यूजन वाला क्वेश्चन है। तो इसमें बात करें जिप्सम और प्लास्टर ऑफ पेरिस में तो क्रिस्टलन जल उपस्थित होता है। तो यहाँ पर राइट आंसर धोने का सोडा और बेकिंग सोडे में से एक हो सकता है। ठीक है दोस्तों, अगले क्वेश्चन में बात करते हैं। तो यहाँ पर अगला क्वेश्चन दे रखा है आपको कि दिए गए यहाँ पर आपको कुछ डायग्राम दे रखा है और इसमें से आपको कौन सी गैस उत्पन्न हो रही है या आपको बताना है। तो इसका आंसर अगर आपको आता है तो कमेंट करके ज़रूर बताना है, इसका आंसर फुल सॉल्यूशन में बता दिया जाएगा। इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करते हैं तो एक तत्व क्यों मुलायम है, उसको चाकू से काटा जा सकता है और ठंडे जल के साथ तेजी से अभिक्रिया करता है। तो यहाँ पर आपको पहचानना है कि कौन सा आंसर हो सकता है। देखिए दोस्तों, आप सभी को सोडियम और उनके बारे में तो पता है, सोडियम मैग्नीशियम, लेकिन यहाँ पर सोडियम और मैग्नीशियम आंसर नहीं दिया है। तो अगला जो राइट आंसर होने वाला है वो कॉपर राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, क्या हो जाएगा? कॉपर राइट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं तो परावर्तक के नियम लागू होते हैं, परावर्तन के नियम कहाँ लागू होते हैं? तो इसका राइट आंसर क्या होने वाला है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी के लिए, डी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करते हैं तो पानी का अपवर्तनांक दे रखा है, प्रकाश की चाल बतानी है। तो दोस्तों यहाँ पर पानी में प्रकाश की चाल बतानी है। निर्वात में प्रकाश की चाल जो होती है वो तीन इंटू दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड होता है, लेकिन यहाँ पर पानी में प्रकाश की चाल पूछा है, इसलिए ए ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करते हैं तो अगला क्वेश्चन दे रखा है विद्युत आवेश का एसआई मात्रक क्या है? तो विद्युत आवेश का जो एसआई मात्रक है वो कूलाम होता है। ठीक है दोस्तों, इसके बाद अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं तो यहाँ पर आपको तुल्य प्रतिरोध ज्ञात करना है ए व बी के बीच। तो दोस्तों यहाँ पर ए और बी के बीच जो तुल्य प्रतिरोध ज्ञात करना है तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, जल्दी से कमेंट करके बता सकते हो आप, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो यहाँ पर बात करें राइट आंसर की तो राइट आंसर यहाँ पे दो ओम हो जाएगा। कितना ओम हो जाएगा? दो ओम इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, कौन कौन एट आठ ओम करके आया है कमेंट करके भी बताना है। तो इसका आंसर राइट आंसर आपको देना है। इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करते हैं तो विद्युत धारा उत्पन्न करने वाली युक्ति को कहते हैं। विद्युत धारा उत्पन्न करने वाली युक्ति को क्या कहते हैं? तो विद्युत जनित्र कहते हैं। ठीक है दोस्तों, विद्युत जनित्र कहा जाता है। तो दोस्तों ये एमसीक्यू क्वेश्चन थे। अब बात करते हैं रिक्त स्थान वाले क्वेश्चन की। तो रिक्त स्थान वाले क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पर दोस्तों पहला क्वेश्चन दे रखा है, स्रावित हार्मोन के समय और मात्रा को किस क्रियाविधि से नियंत्रित किया जाता है? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा नियंत्रण, नियंत्रण पुनर्भरण। क्या हो जाएगा? नियंत्रण पुनर्भरण इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, इस विधि से इसको नियंत्रित किया जाता है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं तो संदेश संचारित करने के लिए तंत्रिका विद्युत आवेग को प्रयुक्त प्रयुक्त करता है। क्या आंसर हो जाएगा? विद्युत आवेग को प्रयुक्त करता है, इसका राइट आंसर हो। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं तो पारितंत्र में एक पोषी स्तर से दूसरे पोषी स्तर में ऊर्जा की क्या होती है? कमी होती है, कमी या ह्रास होता है, या इसे कह सकते हैं ह्रास होता है। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन है टिहरी बांध कहाँ पर स्थित है? तो भागीरथी नदी पर स्थित है। ठीक है दोस्तों, भागीरथी नदी पर स्थित है, इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, भागीरथी नदी। इसके बाद अगला क्वेश्चन दे रखा है कि प्रतिबिंब की दूरी दे रखी है, बिंब की दूरी दे रखी है, तो अनुपात लेंस में क्या हो जाएगा? तो आवर्धन हो जाएगा। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आवर्धन इसका राइट आंसर हो जाएगा। बल्ब के तंतु किसके निर्माण में उपयोग होता है? बल्ब के तंतु का निर्माण में क्या उपयोग होता है? टंगस्टन इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? टंगस्टन इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो ये रिक्त स्थान वाले क्वेश्चन थे। अब एक एक नंबर वाले क्वेश्चन की बात करें तो तंत्रिका उत्तक किससे संगठ किसके संगठित झाल का बना होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा न्यूरॉन, इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? न्यूरॉन के जाल से बना होता है। इसके बाद कौन सी अंतःस्रावी ग्रंथि शरीर के वृद्धि का नियमन करती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा थायराइड ग्रंथि। क्या हो जाएगा? थायराइड ग्रंथि इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करते हैं तो सी एफ सी क्लोरोफ्लोरोकार्बन इसका पूरा नाम हो जाएगा। कौन से मानव अंग में कोलिफोरिया फॉर्म जीवाणु पाए जाते हैं? तो इसका आंसर आपको देना है। पुनर्चक्रण की बात करें तो रिसाइकलिंग का आपको बताना है। जैसे कि रिसाइकलिंग नॉर्मल चीज़ है, किसी को भी जो वेस्टेज चीज़ होती है उसको वापस तैयार करना रिसाइकलिंग। इसके बाद संतरे में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो सिट्रिक अम्ल पाया जाता है। खट्टे पदार्थों में कौन सा अम्ल पाया जाता है? सिट्रिक अम्ल पाया जाता है। अम्ल के जलीय विलयन द्वारा विद्युत का संचालन का नामांकित चित्र बनाना है। यहाँ पर आपको चित्र बनाना है। इसके बाद स्वाद के आधार पर अम्ल क्षार का अंतर आपको बताना है। दंत क्षय की बात करते हैं तो जब पीएच का मान 5.5 से कम होता है तो दंत क्षय होने लग जाता है, आपको बताना है। विद्युत धारा का नियंत्रक का कार्य कौन करता है? तो गैल्वेनोमीटर इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, इसके बाद प्रत्यावर्ती धारा दिश धारा में अंतर बताना है। तो जो जिस धारा का मान नियत रहता है और जिस धारा का मान लगातार बदलता रहता है तो ये दोनों अंतर हो जाएंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर किसी विद्युत धारा सीधी लंबी परिनालिका के भीतर चुंबकीय क्षेत्र किस प्रकार का है यह आपको बताना है। तो दोस्तों ये एक एक नंबर वाले क्वेश्चन थे। तो इस तरह से आपका पेपर आया था। तो दोस्तों इसका जो फुल सॉल्यूशन है वो सारे क्वेश्चन के आंसर के साथ आपके लिए फिर से अपलोड हो जाएगा, जिसमें दो नंबर वाले क्वेश्चन, बड़े क्वेश्चन के भी आंसर बताए जाएंगे।